हेलो गाईस नबस्ते रादे रादे कैसे हैं आप सब आशा करते हैं बहुत अच्छे होंगे वेलकम बैक टू माई न्यू ब्लोग तो देखे गाईस सुबह की सुरुआत हो गई है आप लोगों के साथ तो आप सोच रहे होंगे कि ये नए नए चेरे कौन है तो गाईस मैं बता देती हूँ ये है मेरी मम्मी जो की आशुबह ही कौन से आई हुई है और ये मेरा भाई है सबसे छोटा हमारे चार भाई है तो सबसे छोटा भाई मेरा यही है तो ये मम्मी को लेके आएं आशुबह कुआ पाई. तो देखिए Friends बच्चे बामा के साथ में कितनी मस्ती कर रहे और ये देखिए नानी से कितने अच्छे से पैर दबवा रहे हैं हुँआ चोटे साहब जादे हमारे इतना हस्राइते अधे उर्लोक बहुत नानी के साथ लगे हुए हैं तो वैसे फ्रेंड्स घर में कोई आता है तो रहुना की ही हो जाती है और बड़े बुजुर्ग हों तो क्या ही कहना तो यह देखिए मेरा बाबू बार बार उट रहा है फिर बैट रहा है कैसे खेल लाइसको बहुत ही मज़े आ रहे थे ममा एक फोटो किजवाने है ममा एक फोटो किजवाने आए ममा एक फोटो किजवाने देखिणरे एक बाब ग्वार्जान कोणी सरा खोली मज़ा है सुमी दो ऩिना कल रा ग्राले तरी जो यह टॉको डप्रालन क हूल ऑं तरी दिजो हए? जाँ बेचो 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 हेलो हेलो बाल बाल यह मामा करते है हाल यह यह बिला रहो मामा मैं आपके बाल बनाओ बाइस करो बाइस बाइस सबोभर भॉ तो फ्रेंड्स खाना बना हम लोगों ने खा लिया था और उसके बाद यह है पांच मजे का टाइम बारी सोच चुकी थी बंद तो हम लोग आ गए सारे लोग बूप पर और यह देखिए यहां पर कितने खिले-खिले से पौदें थे और यह सदाबार का पौदा है बहुत ही स जुगंदित कुस्बू आ रही थी और पौदों को ऐसे हरा वरा देख के बहुत ही अच्छा लग रहा था कि बारिस के पाने से पौदे ना हरे वरे हो जाते हैं यह देखिए फ्रेंड्स के दिने प्यारे प्यारे पूल लग रहे थे पौदों में इतने सुन्दर लग रहे तो हम लोग आये थे ओपर यहां पर सब लोग ते अनन्या अशी और भी बच्चे थे और एक यह थी ती यह लोग चलते हैं यह उपर मस्ति करेंगे देखिए किती तेज की हवा चल रही थी तो वही सभी यहां पर खेल लेए रही नजारा कितना सुन्दर भीयू था एकदम भलका पांच बजे का टाइम था बारिस बंद हो चुकी थी लेकिन बदली चाही हुई थी मौसम अच्छा लगजा था हवावी चल ले तो मम्मी यहां पर आ गई सब लोग यहां पर गाइस जैसा आपने देखा मम्मी मेरी आयूनी है और मेरी चोटा वाला भाई भी आया आप देखना बने रहे हैं गाइस ब्लोग में और यह देखें गाइस यहां पर मेरी निकल गया दाना साइब आम खायो ना तो आम निकल रहा है तो जाए गाइस बहुत तबीठीक निया हांतरें बहुत दर्द को रहा है और थोड़े हाथ पर दर्द कर रहे हैं जु खाम ब पर ने रहिए ब्लोग में बुर्ले पे बॉर्फन बड़ात बढ़ाए दूृट अजय है कि तो यह देखिया ये सासुमा मतले मेरि मपमी जी तो देखि एकके कितने खुस आंँ हं सुबह से बीटने खुस हैं तो देखे गाइस सब को एसे को सुना चैए है लेके हाँ यह बार से चॉमन और यह मंचूरियन चॉमन सब के लिए लग गई है यह पर यह मंचूरियन तो चले गाइस फ्टटो को देते हैं चॉमन आजाए आप भी घाली जिये पर यह है हमारी आशी अब हो रही है खाने की तयारी देखिए लेसुन प्याज औहरी मिर्ची का पेश्ट होनाएं जा रहे हैं तब बढ़े रहे हैं कि यह देखिए गाईस यह है मेरा सब्सक्राइबाइ बहुत खुषी है खुषी खुषी चलिया गाईस कडाई में डालते पेल और बनाते हैं फटपट मतर पनीर तो बने रहे हैं तो बने रहे हैं आप इसको भून लेते हैं इसमें हैं प्याज लैसुन और दो कटी हुई हरी मिर्ची तो चलिए फटापर इसको भून लेते हैं इसके बार डालते हैं टमाटर इसका ब्राउन है तो चलाएंगे तो यह देखे फ्रेंस हमारी ग्रेवी बन पप चुकी है और इसमें तो इसमें मैं आड़ कर देती हुँ माटा रही तो यह गई हमारी इसमें माटा और इसमें आड़ करते हैं पानी आड़ करेंगे हम पनीर तो चलिए थोड़ा सा पानी और डाल दिए इसमें ड़कर कर देते हैं बन देंगे प्रेंड्स पनीर और यहां पर मैंने चड़ा दिया हुँ मता थोड़ी सी हलकी सी नम हो जाएगी तो फिर पनीर एड़ करेंगे बाद में फटा प्रमिस को पहले काट लेते हैं पनीर को प्रेंड्स फाइनली हमने अपना पनीर काट दिया है देख सकते हैं एक साथी काटा मैंने देखिए तो चलिए फिर इसमें एड़ कर लेते हैं फटा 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 यह देखिए मतर भी हमारी पक चुकी है पनीर तो वैसे भी सोप्ती होता है उसमें तो जदा पकाने के जुरूत नहीं बढ़ती है छुक्त कर देते हैं तो यह द्त हैं और फटा पर तो यह महरी आत्ट फटा प्लय मिलानी असमें नहीं जा तब तक यह पख जाएगा तब लगा लिया है और अब देखते हैं माई सब्जी बनी या नहीं बनी चलिए फटा फट देखते हैं फ्रेंज अचने क्यों क्या हुआ वाव कस यह देखिये नाइस ना तो यह देखिये फ्रेंज फाइनली हमारा पनीर बनके रेडी है और पनीर बहुत ज़्यादा आ गया था तो मैंने आदा उठाके रख दिया सब कल फिश बनाऊंगी तो देखिये गाईस हमारा पनीर एकदम बनकी रेडी है कितना कितनी अच्छी रंगत आये ना अच्छा तो दूब रहे हैं और यह दो नीचे दाए फ्लेम कर देते हैं बंद और बनाते हैं थोड़े चावल फिर रोटी आइस फाइनली हमारा सारा खाना बन चुका है और यहां पर पती दो कर रहे हैं बच्चों के लिए प्लेटिंग और सब के लिए अपने लिए वी तो देखि यहां बढ़ा रहे हैं यहां पर बने चावल रोटी और सब्जी तो चलिए गाइस आप भी आजाए खाली जिए टेश्टी टेश्टी पनीर रोटी चावल लिए खाना लग चुका है सब लोग जा रहे खाने मम्मी भाई और ये और ये रहे हमारे बच्चे यह दीजे का रहे हैं यह फिलाते बहुत खाना है विश्टर में चलिए गाइस आजाए आप भी खाली जी